Hello everyone, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे chole kulche. सो, सबके पसंदीदा chole kulche बनाने के लिए video को शुरू करते हैं। और सबसे पहले आप मेरी video को लाइक, share एंड subscribe कर दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने चने मटर जिसको कहते हैं वो लिए हैं। ये वाइट वाले chole नहीं है, ये मटर है। तो हम इसको साफ़ करके उबलने के लिए रख देंगे। मैंने इसमें नमक ऐड कर दिया और हमने ये बॉयल करने के लिए रख दिया। और देखिए ये बॉयल हो चुके हैं, बिल्कुल सॉफ्ट हमने इनको कर लिया है। बिल्कुल आपको सॉफ्ट कर लेने हैं। तो अब हमने ये chole थोड़े से बाउल में निकाल लिए जितने हमें प्रिपेयर करने हैं। उसे मैं ऑनियन ऐड कर रही हूँ, चॉप कर लिए हमने फाइन ऑनियन। थोड़े से मैं इसमें टमाटोज ऐड कर रही हूँ, ग्रीन चिलीज़ थोड़ी सी, अदरक के एक दो स्लाइसेस पतले पतले काट लिए मैंने, और थोड़ा सा फ्रेश हरा धनिया। अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले मैंने ये सारे मसाले निकाल लिए हैं, तो मैं इसमें थोड़ा सा गरम मसाला डाल रही हूँ, आधे स्पून धनिया पाउडर, काला नमक, चाट मसाला, अमचूर पाउडर, काली मिर्च पिसी हुई, हल्की सी लाल मिर्च। नमक इसमें ऐड नहीं किया है क्योंकि छोलों में पहले से ही ऐड था। ये मैंने इसमें भुना हुआ जीरा का पाउडर डाला है। और ये हमारा खटाई का पानी है, अमचूर का पानी जिसे हम कहते हैं। तो ये मैं इसमें दो तीन स्पून ऐड कर रही हूँ। इसको कोई कुछ नहीं करना है, जस्ट खटाई लेके उसमें पानी ऐड करके उसको चलाना है। तो ये देखिए हमने सब चीज़ मिक्स कर लिया। अब आप इसको अच्छे से मिक्स कर दीजिए। सारे मसाले आपको अपने स्वाद अनुसार डालने हैं, कम ज़्यादा आप क्वांटिटी कर सकते हैं। हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और हमारे स्वादिष्ट chole बस रेडी होने वाले हैं। अगर आपको ये पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, share एंड subscribe कीजिएगा एंड बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए आने वाली नई वीडियोस देखने के लिए। अब हम इसमें नींबू डालेंगे, अच्छे से इसको मिक्स कर दीजिए। बहुत ही सिंपल, बहुत ही आसान तरीका। अब ऊपर टॉपिंग के लिए मैंने इसमें दो तीन अदरक के स्लाइसेस, धनिया और थोड़े से कटे हुए चॉप किए हुए टमाटर ऑनियन में रख रही हूँ। तो हमारे chole देखिए बिल्कुल रेडी हो गए हैं, एकदम टेस्टी और बहुत जल्दी बनने वाले matar. matar kulche भी कुछ लोग इन्हें बोलते हैं एंड chole kulche भी बोलते हैं।
तो चलिए अब हम अपने कुलचे गरम कर लेते हैं। सबसे पहले मैंने बटर डाला है अपना तवे पे, इसमें मैंने कुलचे डाल के इनको गरम कर लिया है। ये कुलचे मैंने मार्केट से लिए हैं। सो हम इनको अच्छे से सेक लेंगे बटर से। तो अभी अच्छे से सिक चुका है। तो चलिए इसको सर्व करते हैं। तो हमारे matar kulche बिल्कुल रेडी हैं सैलेड के साथ गरम गरम खाने के लिए। आपको मेरी video पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक share एंड subscribe कीजिएगा। Thank you for watching.